जी के भाई मास्टर सन्नी चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की आज बड़ी खबर लेकर आए हैं। 27 मई की बोर्ड चेयरमैन का बयान। 27 मई की बड़ी खबर, टेंथ और बारहवीं क्लास के पेपर रिजल्ट और नोटिस के बारे में अभी बताते हैं आपको। वीडियो को अंत तक जरूर बने रहना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भी ना भूले। चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ, आपको बता देते हैं क्या खुशखबरी है, क्या नोटिस है। जुलाई के पहले सप्ताह से खुल सकते हैं स्कूल। और एक तरफ है भिवानी बोर्ड ने दसवीं के शेष विषयों की परीक्षाओं को लेकर तैयार की डेट शीट, और दूसरी तरफ है एक जुलाई से पंद्रह जुलाई तक हो सकती है परीक्षाएं, सरकार से मंजूरी का इंतजार। हाँ दोस्तों, पहले तो हम आपको इसके बारे में बता देते हैं। 26 मई हरियाणा में कोरोना के कारण मार्च के माह में बंद हुए स्कूलों को सरकार चरणबद्ध तरीके से खोलने की योजना बना रही है। ऐसी पूरी संभावना है कि जुलाई के पहले या दूसरे सप्ताह तक सरकार स्कूल खोल दे। प्राथमिक चरण में नौवीं से बारहवीं कक्षाएं तक बुलाई जाएगी। आधे आधे बच्चों के हिसाब से कक्षाएं लगाई जाएंगी ताकि सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करते हुए बच्चों को पढ़ाया जा सके। अभी अभी छोटे बच्चों को स्कूल में बुलाने की किसी प्रकार की योजना नहीं है। बड़ी कक्षाओं के बच्चों की आवाजाही के बाद सकारात्मक नतीजे मिलने पर ही सभी कक्षाओं को बुलाने पर विचार किया जाएगा। दरअसल प्रदेश में कोरोना कहर के चलते मार्च माह में सभी सरकारी व प्राइवेट स्कूल बंद हो गए थे, जिन्हें अभी तक खोला नहीं गया है। प्रदेश में लॉकडाउन चार चार के समय साथ ही सरकार ने सभी प्राइवेट सरकारी स्कूलों को प्रशासनिक ब्लॉक जरूर खोलने की अनुमति दे दी थी। हालांकि इसे लेकर सेकेंडरी स्कूल शिक्षा विभाग की निदेशक अमनीत पी कुमार का कहना है कि अभी स्कूल खोलने के संबंध में योजना जरूर बनाई जा रही है, पर कुछ भी फाइल नहीं हुआ है, फाइनल नहीं हुआ है। अब देखते हैं दसवीं की शेष विषयों की परीक्षा लेने के लिए बोर्ड तैयार। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी ने अभी तक दसवीं परीक्षा का परिणाम घोषित नहीं किया है, जबकि प्रदेश के शिक्षा मंत्री कंवर पाल 20 मई तक दसवीं का परिणाम आने की बात कह चुके हैं। बोर्ड उससे पहले दसवीं की शेष विषयों की परीक्षाओं को आयोजित करवाना चाहता है। इसे लेकर बोर्ड न केवल पूरी तरह तैयार हो चुका है, बल्कि एक जुलाई से पंद्रह जुलाई तक परीक्षा को लेकर डेट शीट भी बना चुका है। बोर्ड ने दसवीं की आयोजित हो चुकी परीक्षाओं का परिणाम भी तैयार कर लिया है, मगर बोर्ड इन दोनों मामलों में सरकार की मंजूरी मिलने के बाद ही अंतिम मोहर लगाएगा। यदि सरकार बिना शेष परीक्षाओं के परिणाम घोषित करने के लिए कहती है तो बोर्ड परिणाम जारी कर देगा। अगर सरकार शेष परीक्षाएं ले लेने के बाद परिणाम जारी करने के संबंध में निर्देश देती है तो बोर्ड डेट शीट जारी कर देगा। एक जुलाई से पंद्रह जुलाई तक दसवीं की शेष विषयों की परीक्षाएं ली जा सकती है। दसवीं की परीक्षा परिणाम भी बोर्ड ने तैयार कर लिया है। सरकार ने, सरकार के जैसे भी निर्देश होंगे उसके मुताबिक बोर्ड कोई निर्णय लेगा। जगबीर सिंह, चेयरमैन, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड, भिवानी, हरियाणा। दोस्तों, आज की ये बड़ी खबर आपके सामने शेयर की है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे, साथ ही साथ लाइक शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद दोस्तों।